हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप लोग केवल कक्षा दसवीं या बारहवीं पास हैं और इंडिया पोस्ट ऑफिस को ज्वाइन करके पोस्टमैन, मेल गार्ड और एम टी एस के पदों पर दो हज़ार चौबीस के अंदर सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जब से आप लोगों को पता चला है कि इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से फाइनली जी डी एस ग्रामीण डाक सेवक के हजारों पदों पर नई भर्तियां बहुत जल्द आने वाली हैं, इसके बारे में एस एस महादेवा जी जो कि जी डी एस के महासचिव हैं, उन्होंने भी जानकारी दी। उसके बाद से लेकर अब तक मुझे बहुत सारे कमेंट, मैसेजेस और पर्सनल ईमेल आए हुए हैं कि पोस्टमैन, एम टी एस और मेल गार्ड वैकेंसी के बारे में हमको एक बार ज़रूर से जानकारी दीजिए। आपको पता होगा कि इंडिया पोस्ट ऑफिस का जो वैकेंसी कैलेंडर है वो भी ऑलरेडी आ चुका है और अकॉर्डिंग टू कैलेंडर आने वाली दस जून से आपके जो ऑनलाइन फॉर्म भरे जाने शुरू हो जाएंगे, वो भी पोस्टमैन, मेल गार्ड और एम टी एस के पदों पर। अभी आपका सवाल होगा क्या उसमें फ्रेशर कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे, तो आगे आपके पूरे के पूरे सवालों के जवाब मिलेंगे। नोटिफिकेशन और कैलेंडर को ओपन करके दिखाया जाएगा, क्योंकि ये जो वैकेंसी है वो पिछले तीन सालों से भी ज़्यादा समय से रुकी हुई है, पता नहीं किस वजह से, जहां पे पोस्टमैन, मेल गार्ड और एम टी एस के पद अभी तक भरे नहीं गए हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करिएगा। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया, पोस्टमैन, मेल गार्ड और एम टी एस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर भर्तियों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। दसवीं में आपके कितने परसेंट होना चाहिए तो आप लोग इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इस वैकेंसी के अंदर आपका एग्जाम होगा। जी हाँ दोस्तों, पहले ही डाउट क्लियर कर देते हैं। पोस्टमैन, मेल गार्ड और एम टी एस के लिए आज तक कभी मेरिट के बेसिस पे सिलेक्शन डायरेक्ट नहीं हुआ, बल्कि पहले आपका एग्जाम हुआ, उसके बाद आपकी मेरिट बनी है। जो पुराना दो नोटिफिकेशन है उसके अंदर अंठानवे हज़ार तिरासी पद मेंशन किए हुए थे, जबकि पिछले तीन सालों से ये भर्ती रुकी हुई थी। अगर तीन सालों के अंदर जो पोस्ट वैकेंसी और अवेलेबल हुई उनको ऐड करें तो एक लाख तीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर ये भर्तियां आपको देखने को मिल सकती हैं। चूँकि इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से रिक्रूटमेंट है तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब होनी तय है। आप लोग इसके लिए भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाएंगे और आपको आपके शहर में ही नौकरी मिलेगी, आपकी पोस्टिंग मिलेगी। कैसे आपको बताते हैं। जैसे जी डी एस ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी होती है, बी पी एम, ए बी पी एम और डाक सेवक की पोस्ट होती है, उसके अंदर आपको गाँव के अंदर ज्वाइनिंग देखने को मिलती है, जहां भी आपके नियर बाई पोस्ट ऑफिस होते हैं। आपको पता होगा हर शहर में एक हेड ऑफिस होता है, पोस्ट ऑफिस का हेड ऑफिस, और पोस्ट ऑफिस के हेड ऑफिस के अंदर ही एम टी एस, पोस्टमैन और मेल गार्ड की पोस्टिंग होती है। तो आपके आप किसी भी गांव में रहते हो या फिर आप शहर में ही रहते हो तो आपको शहर में या फिर गांव में रहते हैं तो भी आपको शहर के अंदर ही ज्वाइनिंग देखने को मिलेगी। ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होंगे उसकी डेट आ चुकी है, आपको इसके बारे में आगे जानकारी देंगे। बस आप सभी इस वीडियो में बने रहिएगा। थोड़ा सा ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको इस वैकेंसी की एक रिपीटेबल जानकारी देते हैं, उसके बाद नोटिफिकेशन और जो पी डी एफ कैलेंडर आया हुआ है उसको ओपन करते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको टोटल तीन तरह के पी डी एफ को डाउनलोड करना होगा। दो पी डी एफ तो हो गए, एक तो हो गया एम टी एस का और एक हो गया मेल गार्ड और पो, सॉरी पोस्टमैन का, और एक पी डी एफ हो गया जो इंडिया पोस्ट ऑफिस का दो हज़ार चौबीस का कैलेंडर है। दो के अंदर आपको वैकेंसी डिटेल मिलेंगी, तीसरे के अंदर कैलेंडर के अंदर आपको एग्जामिनेशन या फिर अप्लीकेशन जारी होने की डेट्स देखने को मिलेंगी। अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया पोस्टल सर्कल की तरफ से आपकी रिक्रूटमेंट आने वाली है दो हज़ार चौबीस के लिए। सबसे पहला काम करेंगे, वेबसाइट पर आते ही व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करेंगे, टेलीग्राम चैनल को भी जरूर से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद गूगल सर्च कर सकते हैं Nokari Khabar डॉट कॉम, आपको हमारी वेबसाइट मिलेगी और इसी के अंदर आपको कंप्लीट डाटा मिलेगा। देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो जून के फर्स्ट वीक में एक्सपेक्टेड है आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा, ऑनलाइन आवेदन भी शुरू हो जाएंगे, ऐसा नोटिफिकेशन में दिया गया है। आपको आगे बताएंगे जून के लास्ट वीक तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इसकी जो एप्लीकेशन फीस है बिल्कुल सेम रहेगी, general O B C W S का सौ और बाकी जो कैटेगरी बची हुई है उनके लिए बिल्कुल फ्री। एज की बात करें तो अठारह से सत्ताईस प्लस यहाँ पे आपको उम्र में छूट मिलेगी, तो चालीस साल तक के कैंडिडेट यहाँ पे आसानी से आवेदन कर पाएंगे। जो दो पुराने नोटिफिकेशन आए हुए थे उसके अंदर जो डाटा था वहाँ पे अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर ये भर्तियाँ अवेलेबल थी। यहाँ पे आपको पोस्टमैन की उनसठ हज़ार निन्यानवे, मेल गार्ड की एक हज़ार चार सौ पैंतालीस और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी एम टी एस की सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पोस्टें अवेलेबल शो कर रही थी। इसके बाद यहाँ पे आवेदन करने के लिए टेंथ ट्वेल्थ पास होना चाहिए। इसके अंदर दो तरह के रोल होते हैं, एक तो जो ऑलरेडी जी डी एस की पोस्ट पे काम कर रहे हैं प्रमोशन चाहिए उनके लिए अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन, और जो फ्रेशर कैंडिडेट है उनके लिए अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन। समझा देता हूँ, जो फ्रेशर कैंडिडेट है पहली बार अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए एम टी एस में टेंथ पास और बाकी जो मेल गार्ड और पोस्टमैन है उसके लिए बारहवीं पास। लेकिन जो ऑलरेडी जी डी एस की पोस्ट पे सिलेक्टेड है उनका एम टी एस के लिए कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन की नीड नहीं होगी। और जो मेल गार्ड और पोस्टमैन की वैकेंसी है अगर जी डी एस की पोस्ट पे काम कर रहे हैं तो टेंथ पास है तो भी आप लोग आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब रहेगी, मेल और फीमेल दोनों आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद सैलरी यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक की। और जो सिलेक्शन है, सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, रिटन एग्जाम होता है उसके बाद आपकी मेरिट बनती है, ना कि जी डी एस की तरह आपकी डायरेक्ट मेरिट बनती है। तो जो भी कैंडिडेट ये सोचते हैं कि उनका कम परसेंट है लेकिन उसकी वजह से वो जो है तो आगे नहीं आ पाते, कभी भी सिलेक्शन उनका नहीं होता, तो एग्जाम देने का मौका मिलना चाहिए, तो यहाँ पर आपको भरपूर मौका मिलेगा। और यहाँ पे अगर आपके तैंतीस परसेंट भी हैं, आप पास भी हैं, तो भी आप आवेदन करके एग्जाम दे पाएंगे। उसके बाद मेरिट बनेगी, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा।
अभी हम बात करते हैं इम्पोर्टेंट लिंक के बारे में, जहां पे आपको पीडीएफ्स मिलेंगे। तो देखिए हमने साफ साफ मेंशन किया है एमटीएस नोटिफिकेशन के बारे में। एक बार यहां पे क्लिक करेंगे तो आपको एमटीएस का और यहां पे पोस्टमैन और मेल गार्ड का नोटिफिकेशन है। क्लिक here की बटन पे क्लिक करने पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। ये आपकी ड्यूटी है, आप इसको डाउनलोड करें और एक बार चेक करें। हम आपको जो इंडिया पोस्ट ऑफिस का कैलेंडर आया हुआ है उसको एक बार दिखाते हैं। दोस्तों आपको इस कैलेंडर को डाउनलोड करने का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। Government of India, Ministry of Communication, Department of Post, D E section. और यहाँ पे देखिए डाक भवन संसद मार्ग, और डेट को फोकस करिएगा सोलह चार दो हज़ार चौबीस, यानी कि अप्रैल महीने में सोलह तारीख को दो हज़ार चौबीस में यह रिवाइज्ड कैलेंडर डाक विभाग की तरफ से आया हुआ था। सब्जेक्ट भी देख सकते हैं, revised calendar of examination schedule to be held in the year दो हज़ार चौबीस, यानी कि जो भी एग्जामिनेशन होने हैं दो हज़ार चौबीस के अंदर उसका कैलेंडर है इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से। ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आप लोग यहाँ पे देखिए revised calendar for examination for the year of two thousand twenty four. यहाँ पे आपकी tentative date of examination D O E, और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टिंग और आखिरी डेट, और यहाँ पे जो भी एग्जाम के नेम है यहाँ पे देख सकते हैं आपको पोस्टल असिस्टेंट और यहाँ पे आपको सॉर्टिंग असिस्टेंट जैसी पोस्टें मिलती हैं, जिनके लिए नोटिफिकेशन आपका मॉडल नोटिफिकेशन पहला जो नोटिफिकेशन है वो सात जून को आएगा और पूरा कंप्लीट नोटिफिकेशन बारह जून को आएगा और आवेदन शुरू हो जाएंगे, जिसकी आखिरी डेट है तीन जुलाई दो हज़ार चौबीस की। इसके बाद यहाँ पे दूसरे नंबर पे फोकस करिएगा जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक के बारे में बात करी गई है, जिसके लिए आपका सेम वही नोटिफिकेशन आपको कंप्लीट बारह जून दो हज़ार चौबीस तक देखने को मिल जाएगा। उसके बाद तीसरे नंबर पे आपका मेल गार्ड, पोस्टमैन और एमटीएस। देखिए लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन यानी L D C E for promotion to the post of postman, mail guard और फॉर एलिजिबल मल्टीटास्किंग स्टाफ, यानी कि ये प्रमोशनल वैकेंसी, इस बात का ध्यान रखिएगा। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भी वैकेंसियाँ लेकर आ सकते हैं, जिसकी डेट आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी, लेकिन ये आपको जून या जुलाई के अंदर भर्तियाँ देखने को मिल सकती है। लेकिन जो प्रमोशनल कैंडिडेट हैं उनके लिए पोस्टमैन, मेल गार्ड और एमटीएस की जो वैकेंसी है वो आएगी दस तारीख को मॉडल नोटिफिकेशन आएगा। सर्कल वाइज नोटिफिकेशन पंद्रह जुलाई को आ जाएगा और छह अगस्त दो हज़ार चौबीस तक इसके लिए आप लोग आवेदन कर पाएंगे। सेम यहाँ पे आपका मेल गार्ड और एमटीएस की पोस्ट पर जो नोटिफिकेशन है सेम डेट को आने वाला है। एक बार इसको आप लोग जरूर देखिएगा ताकि आपके मन से सारे डाउट क्लियर हो सके। इंस्पेक्टर की पोस्ट पर और पोस्टल सर्विस ग्रुप बी के पदों पर भी आपको इस साल भर्तियां देखने को मिलेंगी, जिनकी डेट यहाँ पे ऑलरेडी आ चुकी है। लेकिन ये प्रमोशनल वैकेंसी है। अभी आपको बता दें जो फ्रेशर कैंडिडेट की वैकेंसी है डिपार्टमेंट चाहे तो लॉन्च कर सकता है। जैसे जीडीएस की पोस्ट पे हरी झंडी मिल चुकी है, जुलाई दो हज़ार चौबीस के नाम से आपका शेड्यूल फर्स्ट नोटिफिकेशन आएगा। लेकिन यहाँ पे आपको और एक चीज़ बता दें कि जब वो आपकी जीडीएस की वैकेंसी आ जाएगी उसके बाद ही संभव है कि पोस्टमैन, मेल गार्ड और एमटीएस के पदों पर भर्तियाँ आएगी। तो आप लोग रेडी रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपको एग्जाम देने को मौका मिलेगा। हमने आपको जानकारी दे दी है। तैंतीस परसेंट के साथ भी आप एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए।
उम्मीद करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।